Hey hello, welcome to chemistry untold. So देखिए, एक बहुत छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम समझेंगे कि किसी क्यूब में कितने कितने टाइप के PLANES होते हैं और कहाँ कहाँ पर किस तरीके से प्रेजेंट होते हैं। बहुत छोटा वीडियो होगा। इसके बाद वाला जो वीडियो मैं बनाने वाला हूँ वहाँ पर हम समझेंगे कि उन PLANES के डिस्टेंसेस हम कैसे निकाल सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के साथ। देखिए, ये मेरे पास मैंने पाँच अलग अलग PLANES बनाए हुए हैं, ठीक है, और ये वीडियो काफ़ी इनफ होगा सारी चीज़ों को समझाने के लिए। मान के चलते हैं कि इस पॉइंट को हम अपना रेफरेंस मानते हैं, इस पॉइंट को रेफरेंस मानते हैं। ये एक्सेस एक्स एक्सेस है, ये एक्सेस वाई एक्सेस है और यहाँ पर जेड एक्सेस, ये जेड एक्सेस है, ये वाई एक्सेस है और ये एक्स एक्सेस है। ये पॉजिटिव डायरेक्शन है वो साइड में, तो इसको हमने अपना ओरिजिन माना हुआ है। This is the origin point. इस हिसाब से अगर इस सिंपल क्यूब में मैं इस प्लेन को इमेजिन करूं तो मुझे बताओ इस प्लेन का WEISS INDICES क्या होगा। तो सर बड़ा सिंपल सा है, अगर मैं इसका विस, WEISS INDICES बताता एक्चुअल कट कहाँ पे मारेगा। अगर यहाँ से लेके यहाँ के डिस्टेंस को मैं वन मान के चलता हूँ, which is also equal to my edge length, also equal to my edge length, तो ये हो जाएगा सर वन इज टू, या वन कॉमा लिख देता हूँ, वन कॉमा ज़्यादा बेटर होगा, या सिर्फ कॉमा भी हटा देता हूँ, सिर्फ नंबर्स लिखता हूँ। वन और एक्स एक्सेस पे वन है, वाई एक्सेस और जेड एक्सेस के पैरेलल है, तो इन्फिनिटी इन्फिनिटी हो जाएगा। ये तो हो गया मेरा WEISS INDICES. अब अगर मैं इसका MILLER INDICES निकालूं तो ये निकल के आएगा वन जीरो जीरो। क्या आएगा? वन जीरो जीरो, क्योंकि हम उसका इन्वर्स लेते हैं। I hope you remember this. अब कल को अगर मैं तुमसे पूछूं, मुझे बताओ मेरे इस प्लेन का इस पॉइंट से डिस्टेंस कितना है, यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस कितना है, तो उसको कहेंगे distance one zero zero, that is the distance between this plane from the origin. अगर मैं इसको ओरिजिन मानता हूँ तो उस प्लेन का इस ओरिजिन से डिस्टेंस कितना है, D one zero zero. That's how you calculate. अगला प्लेन लेते हैं, ये वाला plane. Can you see this plane? ये प्लेन जो है वो इस क्यूब के सेंटर में है, it's in the middle of this cube, मतलब मैं कह सकता हूँ कि एज लेंथ के हाफ से पास हो रहा है। अगर मैं इसको अपना ओरिजिन मानता हूँ, इसको अगर मैं अपनी एक्स एक्सेस मानता हूँ, इसको मैं वाई एक्सेस मानता हूँ और इसको अगर मैं जेड एक्सेस मानता हूँ, आई कैन सी अगर मैं इस प्लेन का WEISS INDICES लिखूँ, अगर यहाँ से लेके यहाँ का डिस्टेंस अगर वन यूनिट है, क्योंकि ये मेरा यूनिट सेल है, एंटायर यूनिट सेल के बीच में है वो, ठीक है, अगर वो मेरा यूनिट सेल है तो इसका WEISS INDICES हो जाएगा हाफ इन्फिनिटी इन्फिनिटी। लॉजिक समझा? यहाँ से लेके यहाँ का WEISS INDICES क्या है, वन, पर ये आधे पे प्रेजेंट है। एक्चुअल इंटरसेप्ट को WEISS INDICES कहते हैं। अब अगर इसी का मैं MILLER INDICES निकालूं तो मुझे इन्वर्स लेना पड़ेगा। वन अपॉन टू का इन्वर्स हो जाएगा कितना, टू, वन अपॉन इन्फिनिटी का इन्वर्स कितना हो जाएगा, जीरो जीरो, तो ये हो गया टू जीरो जीरो का प्लेन। उम्मीद करता हूँ लॉजिक समझ में आया। तो अब भाई बड़ी सिंपल सा फंडा है, अगर मैं यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस निकालूंगा, इस सेंटर से अगर यहाँ का डिस्टेंस निकालूंगा तो मैं उसको कहूँगा डी टू जीरो जीरो, यानी एक ऐसा प्लेन जिसका टू जीरो जीरो, जो टू जीरो जीरो उसका क्या बताता है, Miller indices, one half infinity infinity क्या बताता है उसका WEISS INDICES. उम्मीद करता हूँ ये लॉजिक समझ में आया होगा यहाँ तक। अगला एक प्लेन इमेजिन करो, मान लेते हैं अगला जो मेरा प्लेन है वो यहाँ पर सेंटर है मेरा, ये मेरा सेंटर है। मैं अब मैं सेंटर ज़रा शिफ्ट कर रहा हूँ क्योंकि इमेजिनेशन, क्योंकि अगर मैं यहाँ से प्लेन ड्रॉ करता है ऐसा तो वो आप समझ नहीं पाते, तो डायग्राम में थोड़ी दिक्कत हो जाती, ठीक है। तो मैंने प्लेन को वहाँ बनाया है और मैंने अपने सेंटर को वहाँ पर शिफ्ट कर दिया। अब वो जो मेरा सेंटर वहाँ प्रेजेंट है, अगर ये मैं एक्स एक्सेस मानता हूँ, ये मैं अगर वाई एक्सेस मानता हूँ और ये मैं अगर जेड एक्सेस मानता हूँ, तो उस सेंटर से अगर मैं इस प्लेन का कोऑर्डिनेट लिखना स्टार्ट करूँ तो ये यहाँ पर हाफ पे आ रहा है, ये यहाँ पर हाफ पे आ रहा है, ये यहाँ पर हाफ पे आ रहा है। अगर ये एंटायर एज लेंथ अगर मेरी ए है which is equal to one, अगर हम उसको वन मान के चलते हैं, यूनिट लेंथ मान के चलते हैं, ठीक है, तो इस हिसाब से इसका WEISS INDICES हो जाएगा हाफ, हाफ और हाफ। तो अगर इसका MILLER INDICES लिखूंगा तो that will be two two two. तो मैं कह सकता हूँ ये अगर उस सेंटर से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस मुझे पता करना हो, उस सेंटर, यानी एक ऐसा प्लेन हो, देखो इस प्लेन को बनाने का एक और तरीका भी हो सकता है, एक और इमेजिनेशन मैं आपको दे सकता हूँ। अगर ये इमेजिनेशन में समझ में नहीं आएगी तो मैं ऐसा एक इमेजिनेशन दे सकता हूँ कि यहाँ से यहाँ पर हो, यहाँ से यहाँ पर हो और यहाँ से यहाँ पर हो। कैन यू सी? तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस अगर मुझे पता करना हो, I hope you got this point, ये प्लेन है यहाँ पे, this plane is over here, ठीक है, और वो कहाँ कट कर रहा है, वो हाफ पे इंटरसेप्ट पे कट कर रहा है, हाफ इंटरसेप्ट, तो मतलब वो क्या हो जाएगा D two two two, because उसका WEISS INDICES हाफ हाफ और हाफ होगा, दोनों तीनों कट्स हाफ हाफ पे लग रहे हैं। ये एक्स एक्सेस है, ये वाई एक्सेस है, और अगर ये जेड एक्सेस मानते हो तो, उम्मीद करता हूँ लॉजिक समझ में आया, ठीक है। तो इसका MILLER INDICES क्या हो जाएगा टू टू टू। तो इस ओरिजिन से उसका डिस्टेंस कितना है उसको हम कहते हैं D two two two. Logic समझा? अब अगला जो प्लेन लेते हैं वो ये लेते हैं, मान लेते हैं ये मेरा ओरिजिन है, दिस इज माई ओरिजिन, यहाँ से लेके यहाँ का जो डिस्टेंस है वो ए है जो वन पे इंटरसेप्ट कर रहा है, यहाँ से लेके यहाँ का जो है वो वन है, ये एक्स एक्सेस है, वो वाई एक्सेस है, और ये मेरी जेड एक्सेस है। अगर इस प्लेन का मैं WEISS INDICES लिखूं, इस प्लेन का अगर मैं WEISS INDICES लिखूं तो एक्स एक्सेस पे वन है, वाई एक्सेस पे वन है, तो वन वन, और जेड एक्सेस पे नहीं कर रहा है तो इन्फिनिटी आएगा। WEISS INDICES में इन्फिनिटी लिखते हैं, two parallel plane meet at infinity. अगर इसका MILLER INDICES लिखूं तो MILLER INDICES कितना हो जाएगा वन वन जीरो। तो यहाँ से उसका डिस्टेंस, यहाँ से ओरिजिन से उसका डिस्टेंस जो होगा उसको कहेंगे डी वन वन जीरो। क्या कहेंगे? डी वन वन जीरो। बात करते हैं इस प्लेन की। अब देखो इस प्लेन में और उस प्लेन में फ़र्क क्या है, ये दोनों प्लेन ऑलमोस्ट सेम है, बस फ़र्क सिर्फ इतना है वो प्लेन यहाँ कट कर रहा था तो उसको डी टू टू कहते थे, तो इस प्लेन को आप समझ जाओ क्या कहेंगे, डी वन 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 कहेंगे। क्यों पता है? ये वन पे कट मार रहा है, ये वन पे कट मार रहा है, यहाँ वन पे कट मार रहा है, तो उस पॉइंट से अगर मैं इसका डिस्टेंस पता करूँ कितना है, गॉट माई पॉइंट, उस पॉइंट से अगर इसका डिस्टेंस पता करूं कितना है तो इसका WEISS INDICES क्या आएगा, WEISS INDICES वन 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 आएगा, तो MILLER INDICES भी कितना हो जाएगा one upon one, one upon one, one upon one, that again comes out to be one one one. तो उस पॉइंट से यहाँ का जो डिस्टेंस है उस पॉइंट से यहाँ का जो डिस्टेंस है उसको कहेंगे डी वन वन। अब ये मैंने आपको क्यों पढ़ाया? ये मैंने आपको इसलिए पढ़ाया क्योंकि ये जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ ये आने वाले टाइम में आप कब, कब कभी लाइफ में एक्सरे डायफ्रैक्शन पढ़ोगे, एक्सरे डायफ्रैक्शन का स्टडी करोगे आने वाले टाइम में जब आप कभी मास्टर्स में जाओगे या ग्रेजुएशन में जाओगे, पोस्ट मोस्टली मास्टर्स में जब आप जाओगे MSc, तो एक्सरे डायफ्रैक्शन करके एक टेक्निक पढ़ाई जाती है। और आने वाले टाइम में अगले वीडियो में जब हम आपसे मिलेंगे तो हम आपको मैं सिखाऊंगा कि किसी भी प्लेन का डिस्टेंस कैसे निकाला जाता है, डी वन जीरो जीरो का, डी टू जीरो जीरो का, डी टू टू का, डी वन वन जीरो का या डी वन वन का, क्योंकि हमारे पास एक फॉर्मूला है। अगर मेरे पास एक सिंपल क्यूब है तो डी का फॉर्मूला हो जाता है A upon under root of H square plus K square plus L square. बस मेक श्योर करना यहाँ पर हम एच के एल लेते हैं, ना कि उनका एक्चुअल इंडाइसेस लेते हैं, WEISS INDICES नहीं लेते, हम उसका MILLER INDICES लेते हैं। तो ये इवन दो हाफ पे कट मार रहा है, पर लिखते समय हम 200, बहुत सारे स्टूडेंट समझते हैं 200 का मतलब होता है कि वो सेंटर से 2 टाइम्स प्रेजेंट है। हम्म, 2 का मतलब हो गया one upon half, actual indices उसका वन अपॉन हाफ होता है, दैट इज WEISS INDICES. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो बहुत छोटा सा एक शॉर्ट एंड क्रिस्प वीडियो था जहाँ पर ये पार्ट समझ में आया। अगले वीडियो में मिलते हैं जहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे अलग-अलग इन PLANES का हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं सिंपल क्यूब में, बॉडी सेंटर क्यूब में और फेस सेंटर्ड क्यूब में, और किस क्यूब में कहाँ पर कैसे प्लेन पर, अगर ऐसे प्लेन आपको कहीं दिखाई दें तो समझ जाना वो किस टाइप का प्लेन है। तब मुझे बार-बार ये बताना नहीं पड़ेगा ऐसा प्लेन one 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 zero zero होता है, ये प्लेन 200 होता है, ये प्लेन जो होता है वो 222 होता है, ये प्लेन क्या होता है 110 होता है, और ऐसा प्लेन 111 होता है। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then bye bye, take care and God bless you all.